नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। लगातार ये खबरें सोशल मीडिया पर सामने आ रही हैं कि दिल्ली का जो AIIMS हॉस्पिटल है उसकी OPD 22 जनवरी यानी कि प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर ढाई बजे तक के लिए बंद रहेंगी। यानी कि आप यदि OPD सेवाओं का लाभ उठाने के लिए वहां पर जाते हैं तो आप वहां पर कोई भी लाभ नहीं ले पाएंगे क्योंकि OPD बंद रहेंगी। दरअसल ये जो झूठ है लगातार विपक्ष के कई सारे नेताओं और इसी के साथ ही तथाकथित पत्रकारों के द्वारा फैलाया जा रहा था, जिसके झूठ का अब खुलासा हो चुका है। खबर ये सामने आ रही है कि दिल्ली AIIMS जो है वो 22 जनवरी को नहीं बंद रहेगा। यानी कि पहले तो ये खबर वाकई में सामने आई थी कि दिल्ली AIIMS ने ये फैसला लिया है कि OPD सेवाएं ढाई बजे तक के लिए बंद रहेंगी, जैसा कि हर त्योहारों में देखने को मिलता है, फिर चाहे वो ईद हो, क्रिसमस हो, दिवाली हो, गणतंत्र दिवस हो, स्वतंत्रता दिवस हो या फिर शनिवार और रविवार, यानी कि जितनी भी राष्ट्रीय छुट्टियां होती हैं उस अवसर पर दिल्ली AIIMS बंद होता है और छुट्टी होती है। लेकिन इसी बात को ध्यान में रखते हुए प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर भी ढाई बजे तक के लिए यानी कि हाफ डे की छुट्टी का अनाउंसमेंट यहां पर किया गया था। लेकिन जिस तरीके से विपक्ष के नेताओं ने यह फर्जी खबरें लोगों के साथ शेयर करनी शुरू की और इसे इतना बढ़ा चढ़ा करके बताया जैसे कि सिर्फ और सिर्फ AIIMS OPD की जो सेवाएं हैं वो प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर ही बंद की जा रही है। इससे पहले तो दिल्ली AIIMS की जो OPD सेवाएं हैं वो अनगिनत, यानी कि जब से AIIMS हॉस्पिटल बना हुआ है तब से उसकी OPD सेवाएं चल रही है, इस तरीके से प्रस्तुत करने की कोशिश की गई, जिसके बाद अब दिल्ली AIIMS ने यह फैसला लिया है और उन्होंने अपना फैसला वापस ले लिया है, यानी कि ढाई बजे तक OPD सेवाएं बंद नहीं रहेंगी, ये चालू रहेंगी। आपको बता दें कि जिस तरीके से priyanka chaturvedi हो, Ajit Anjum हो या फिर कपिल सिब्बल हो, इतने बड़े-बड़े नेताओं ने बिना किसी तथ्य के आधार पर इस तरीके की बातें प्रस्तुत की। लेकिन वहीं पर दूसरी ओर अगर हम देखेंगे तो कई सारे ऐसे मौके हैं जहां पर राष्ट्रीय छुट्टी होती है और बाकायदा दिल्ली AIIMS की OPD सेवाएं बंद होती हैं, लेकिन तब तो इन विपक्षी नेताओं के द्वारा इस तरीके का सवाल नहीं उठाया जाता। जाहिर तौर पर एक बार फिर से यहां पर तुष्टिकरण की राजनीति करने की कोशिश की गई है और ये वही नेता है जो कि पहले तो राम मंदिर को लेकर के सवाल उठा रहे थे कि Ram Lalla हम तो आएंगे लेकिन राम मंदिर कब बनाएंगे ये तारीख नहीं बताएंगे। लेकिन आज जब Ayodhya में भव्य राम मंदिर बन करके तैयार हो चुकी है, इंतजार लोगों का 22 जनवरी को है, प्राण प्रतिष्ठा का इंतजार है, तब अब ये नेता किसी भी तरीके से राम मंदिर को लेकर के बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। कभी वो कहते हैं कि हम इस निमंत्रण को स्वीकार नहीं करेंगे, कभी कहते हैं कि हम प्राण प्रतिष्ठा पे नहीं जाएंगे, कभी कहते हैं कि ये BJP आरएसएस का इवेंट है, तो कभी कहते हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से ही संतुष्ट नहीं है। तो तमाम तरीके की बातें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। आपको बता दें कि दिल्ली AIIMS ने 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के दिन ढाई बजे तक OPD सेवाएं बंद करने का फैसला वापस ले लिया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के सूत्रों ने यह जानकारी दी है, यानी कि अब सोमवार को आम दिनों की तरह ही OPD चालू रहेगी। स्वास्थ्य मंत्रालय के सूत्रों ने कहा है कि लेडी हार्डिंग और सफदरजंग, राम मनोहर लोहिया सभी हॉस्पिटल खुले रहेंगे। यहां तक कि AIIMS ने भी अपना फैसला पलट लिया है। दरअसल आपको बता दें कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के मद्देनजर AIIMS, सफदरजंग और राम मनोहर लोहिया समेत राजधानी में केंद्र द्वारा संचालित चार हॉस्पिटल को 22 जनवरी को दोपहर ढाई बजे तक बंद रखने का फैसला किया गया था। केंद्र के इस फैसले पर विपक्ष ने सवाल उठाए और इसी के साथ ही सोशल मीडिया पर झूठ परोसना भी शुरू कर दिया, जिसकी झूठ की जो पोल है वो आसानी से खुलती हुई भी नजर आई है। बता दें कि राज्यसभा के लिए शिवसेना सांसद priyanka chaturvedi ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, हेलो ह्यूमंस, कृपया 22 तारीख को किसी मेडिकल आपात स्थिति में ना जाएं और यदि आप जाते हैं तो इसे दोपहर दो बजे के बाद निर्धारित करें, क्योंकि AIIMS दिल्ली मर्यादा पुरुषोत्तम राम के स्वागत के लिए समय निकाल रहा है। हालांकि आश्चर्य यह है कि क्या भगवान राम इस बात से सहमत होंगे कि उनके स्वागत के लिए स्वास्थ्य सेवाएं बाधित हो जाएं। हे राम, हे राम। इसी के साथ ही राज्यसभा के लिए टीएमसी सांसद साकेत गोखले लिखते हैं, भारत का सबसे बड़ा सरकारी हॉस्पिटल AIIMS दिल्ली सोमवार दोपहर ढाई बजे तक बंद रहेगा। लोग ठंड में बाहर AIIMS के गेट पर अपॉइंटमेंट के लिए इंतजार में सो रहे होते हैं। गरीब और मरने वाले लोग इंतजार कर सकते हैं, क्योंकि कैमरे और पीआर के लिए पीएम Modi हताशा को प्राथमिकता देते हुए नजर आ रहे हैं। इसी के साथ ही राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल लिखते हैं, AIIMS 22 जनवरी से दोपहर ढाई बजे तक OPD सेवाएं बंद रहेंगी। राम राज्य में ऐसा कभी नहीं होता। वहीं यूट्यूबर पत्रकार Ajit Anjum लिखते हैं, देश के सबसे बड़े बॉस का आदेश है कि सोमवार को किसी भी सूरत में बीमार नहीं पड़ना है। इसी के साथ ही आपको बता दें, विवादित कार्टून आर्टिस्ट सतीश आचार्य इसे पागलपन करार देते हैं। आपको बता दें, वहीं दूसरी ओर युवा Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी ने लिखा, अगर AIIMS जैसा हॉस्पिटल प्राण प्रतिष्ठा के कारण दोपहर ढाई बजे तक बंद रहता है तो इलाज के अभाव में जिनकी जान चली जाएगी उनके लिए किससे धन्यवाद दिया जाएगा। साथ ही पत्रकार निधि लिखती हैं, AIIMS में अपॉइंटमेंट पाने के लिए हर जगह से लोग हफ्तों महीनों का इंतजार करते हैं। ये बेहद चौंकाने वाली बात है कि भारत का प्रमुख हॉस्पिटल एक धार्मिक समारोह के कारण आधे दिन के लिए OPD मरीजों के लिए बंद कर रहा है। हमें अपने दिमाग पीछे छोड़ दिया है और इस तरीके से ये चीजें जो हो रही हैं वो गलत है। वहीं पत्रकार जाकिर अली त्यागी लिखते हैं, यह आदेश बेहद शर्मनाक है कि 22 जनवरी को दिल्ली का AIIMS भी बंद रहेगा। दोपहर ढाई बजे तक AIIMS का कोई भी विभाग नहीं खुलेगा। मरीज मरते हैं तो मरने दो, उद्घाटन समारोह में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए 22 जनवरी को। वहीं Congress के नेता अलका लांबा ने सोशल मीडिया पर लिखा कि जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे मरीजों के लिए ये तुगलकी फरमान मौत बनकर मंडराएगा। फैसला अमानवीय है, ऐसे फैसले को भगवान राम को भी स्वीकार नहीं होंगे। वहीं देखने को मिल रहा है कि तमाम लोग लगातार इस पूरे मामले पर झूठ फैलाते हुए नजर आए, लेकिन किसी ने ये नहीं बताया कि ये जो AIIMS का OPD है वो सिर्फ राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर बंद किया जाएगा। ऐसा फैसला पहली बार लिया गया है या इससे पहले 14 अप्रैल यानी कि भीमराव अंबेडकर के जन्म दिवस के मौके पर भी पूरे दिन तक दिल्ली AIIMS की जो OPD सेवाएं थी वो बंद थी। इसी के साथ ही आपको बता दें कि AIIMS OPD Eid, Christmas, Diwali, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और हर शनिवार रविवार सहित सभी राष्ट्रीय छुट्टियों पर बंद रहती है। बता दें कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह स्वतंत्र भारत के इतिहास की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक है और देश के बहुसंख्यक हिंदुओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण दिन है, ऐतिहासिक दिन है। और ऐसे में AIIMS के डॉक्टर्स समेत कर्मचारियों को भी इस दिन को मनाने का पूरा अधिकार है, जिसकी वजह से इस बात का ऐलान किया गया था कि ढाई बजे तक AIIMS की जो OPD सेवाएं हैं वो बंद रहेंगी। लेकिन यहां पर जिस तरीके से लोगों ने झूठी खबरें फैलानी शुरू की, उसके बाद अब इस फैसले को वापस लेना पड़ा है। दरअसल 22 जनवरी को Ayodhya के श्री राम जन्मभूमि मंदिर में Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा होगी। इस समारोह को देश भर में एक उत्सव की तरह मनाया जाएगा। इस बात को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने 22 जनवरी को सभी केंद्रीय संस्थानों और दफ्तरों में आधे दिन की छुट्टी की घोषणा की है। कई BJP शासित राज्यों ने भी केंद्र सरकार की इसी तरह अपनी सरकारी संस्थानों में भी आधे दिन की छुट्टी की घोषणा की है। साथ ही असम और यूपी समेत कुछ अन्य राज्यों ने 22 तारीख को ड्राई डे घोषित किया है। मांस की दुकानें भी बंद रखने का आदेश जारी किया गया है। गोवा के कसिनो भी 22 जनवरी को बंद रहेंगे। इतना ही नहीं, भारत का शेयर मार्केट भी कल बंद रहने वाला है। उसके बदले शनिवार को छुट्टी वाले दिन शेयर बाजार ट्रेंडिंग हुई है। बता दें कि प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए अतिथियों का Ayodhya पहुंचना शुरू भी हो चुका है। पीएम Modi इस समारोह के मुख्य यजमान होंगे। उनके हाथों ही Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। देश विदेश से 8000 से ज्यादा मेहमान Ayodhya पहुंचेंगे। अनुमान है कि करीब 100 से ज्यादा चार्टर्ड फ्लाइट्स Ayodhya एयरपोर्ट पर लैंड करेगी। इन विमानों की पार्किंग के लिए 5 राज्यों के 15 एयरपोर्ट्स पर व्यवस्था की गई है। Ayodhya एयरपोर्ट पर सिर्फ प्रधानमंत्री Modi के प्लेन के अलावा अन्य 7 फ्लाइट होंगी जिसे पार्क किया जाएगा। यानी कि पूरी तरीके से सुरक्षा के भी इंतजाम यहां पर किए गए हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।